यानी जन भागीदारी की ताकत अगर विदेश नीति में काम आती है तो जन भागीदारी की ताकत मेरे ब्लॉक में तो बड़े आसानी से आ सकती है साथियों। और इसलिए मैं आपसे आग्रह करता हूं कि ये जो संकल्प सप्ताह है उसका मैक्सिमम उपयोग कीजिए, खुले मन से चर्चा कीजिए, डिजाइन वर्कआउट कीजिए। उसी प्रकार से हमारे संसाधनों का उपयोग। हमारे यहां क्या होता है, एक ब्लॉक में आठ दस साइज व्हीकल होते हैं, ज्यादा तो होते भी नहीं, और कुछ ही अफसरों के पास व्हीकल रहते हैं। अब टूर ट्रैवल करने की जिम्मेवारी तो कई साधन नहीं होते हैं। मैंने गुजरात में एक प्रयोग किया था, वो बड़ा सफल रहा था। अगर मान लीजिए एक ब्लॉक में सौ गांव है, तो मैंने दस अफसरों को दस दस गांव दे दिए और मैंने कहा कि आप अपनी गाड़ी में जाएंगे तो इन पांच विभाग के जो जूनियर अफसर है उन पांचों के जूनियर अफसर को भी अपनी गाड़ी में बैठा दीजिए और एक महीने तक आप इन दस गांवों की ही चिंता करेंगे, सभी विषय आप चर्चा करेंगे। आप भले एग्रीकल्चर विभाग के अधिकारी हैं, लेकिन आप उस गांव में जाकर के शिक्षा की भी चर्चा करेंगे, खेती भी चर्चा करेंगे, पानी की भी चर्चा करेंगे, पशु की भी चिंता करेंगे, सारे। दूसरा दूसरे दस गांव में, तीसरा तीसरे, वो महीने भर उसको दस ही गांव रहते थे, फिर एक महीने के बाद बदल देते थे। अनुभव यह आता था कि साइलो खत्म हो गए, whole of the government approach आया, और ये जो दस अफसर थे वो सप्ताह में एक दिन बैठ करके अपने एक्सपीरियंस शेयर करते थे कि भाई उस इलाके में मैं गया था, मेरा विभाग तो शिक्षा है, लेकिन मैंने एग्रीकल्चर में ये चीज देखी है, पानी के क्षेत्र में उतने ही संसाधनों का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होता था और परिणाम बहुत उत्तम आने लगे। और दस अफसर ऐसे थे जिनको उस ब्लॉक की पूरी जानकारी रहती थी। वो होगा एग्रीकल्चर में, लेकिन उसको शिक्षा का भी मालूम होता था। वो शिक्षा में था लेकिन उसको हेल्थ का भी मालूम रहता था। मैं समझता हूं हमने अपनी स्ट्रेटेजी बदलनी चाहिए। अगर हम गवर्नेंस की हमारी स्ट्रेटेजी बदलते हैं और हम हमारे संसाधनों का भरपूर उपयोग, और आज कम्युनिकेशन की ताकत भी है और कम्युनिकेशन समस्या भी है। आप आज लगता है कि मैं वीडियो कॉन्फ्रेंस से जानकारी ले लूंगा, मैं मोबाइल फोन से जानकारी ले लूंगा। फिजिकल जाने का जो लाभ है ना साथियों, इसका कोई ऑल्टरनेट नहीं है। जो आज मैं अभी आपके साथ बोलता हूं, वो आप अपने गांव में रहे होते और हो सकता है मैं वीडियो कॉन्फ्रेंस में कोई नया नहीं कहता, यही कहता, लेकिन यहां आने के बाद आपके आंखों से आंख मिलाने के बाद जो ताकत आती है ना, वो वीडियो कॉन्फ्रेंस से नहीं आती है। तो।
और इसलिए हमारा फिजिकल जितनी जिम्मेवारी है फिजिकल जाकर के करने की, उसमें कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए। हम जब स्थान पर जाते हैं हमें उसकी ताकत की पहचान मिलती है। ये जो एस्पिरेशनल ब्लॉक है, आपको शायद पहली बार जब ये सप्ताह चलेगा तो पहले कभी नहीं ध्यान गया होगा, आपके अपने साथियों के सामर्थ्य विषय में पहले पता नहीं होगा, कभी कभी तो नाम भी पता नहीं होगा, आपके ऑफिस में रोज मिलता होगा, नमस्ते भी हो जाती होगी, नाम भी पता नहीं होगा। लेकिन ये जब एक सप्ताह आप साथ बैठेंगे, आपको उसकी शक्ति का परिचय होगा, उसकी विशेषताओं का परिचय होगा, और वही हमारी टीम स्पिरिट के लिए बहुत अनिवार्य होता है। और जब एक टीम बन जाती है तो इच्छित परिणाम अपने आप मिल जाते हैं। और इसलिए साथियों, मेरा आप सबसे आग्रह कि हमें तीन महीने के भीतर भीतर, मान लीजिए आप एक तीस पैरामीटर में पीछे हैं, पांच पैरामीटर ऐसे तय कीजिए जिसमें हम पूरी तरह स्टेट के एवरेज से बाहर आ जाते हैं, कर लीजिए, तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, यार पांच में हो गए तो अब तो दस में हो सकते हैं। और इसलिए हम स्कूल में भी पढ़ते थे तो टीचर क्या पढ़ाते थे, जब एग्जाम में बैठते हो ना, जो इजी आंसर है वो पहले लिखो, ऐसा सिखाते थे। तो वो टीचर ने सिखाया, वो अभी भी काम में आता है। आप भी, आपके यहाँ जो सरल चीजें हैं उसको सबसे पहले सॉल्व करके उसमें से बाहर निकल जाए। तो अगर फोर्टी चीजें हैं तो थर्टी फाइव पर पहले आ जाइए। धीरे धीरे करके एक एक समस्या से निकलते जाएंगे। आप देखते ही देखते आपका ब्लॉक एस्पिरेशनल में से औरों का एस्पिरेशन बढ़ाने का एस्पिरेशन बन जाएगा जी। वो अपने आप में एक इंस्पिरेशन बन जाएगा। और मैं मानता हूं कि हमारे एक सौ बारह डिस्ट्रिक्ट जो कल तक एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट थे, वो आज इंस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट बन गए हैं। देखते ही देखते हैं एक साल के भीतर भीतर पाँच सौ एस्पिरेशनल ब्लॉक हैं, जो पाँच सौ में से एटलीस्ट हंड्रेड इंस्पिरेशनल ब्लॉक बन जाएंगे, पूरे राज्य के लिए इंस्पिरेशनल ब्लॉक बन जाएंगे। और इस काम को पूरा करिए। साथियों, मुझे अच्छा लगा इस कार्यक्रम में आप सबसे बात करने का मौका मिला। जो ऑनलाइन मुझे सुन रहे हैं उनको भी मैं अनेक अनेक शुभकामनाएं देता हूं। हम मिशन मोड में चलें। और मैं विभागों के लोगों को भी कहता हूं कि आप हंड्रेड ब्लॉक पूरे देश में से चयनित कीजिए और उनको भी समय सीमा में आप नेशनल एवरेज तक ले आइए। हर विभाग इस प्रकार से काम करे। मैं नहीं मानता हूं ग्रास रूट लेवल पर कहीं कोई काम छूट जाएगा, सारे काम एक दो साल में पूरे हो जाएंगे। दोस्तों, मैं अभी से आपको कहता हूं, दो हज़ार चौबीस में हम फिर अक्टूबर नवंबर में मिलेंगे, फिजिकली मिलेंगे।
और हम इसका लेखा जोखा करेंगे। और मैं उस समय यहां ऑडियंस में बैठ करके आप में से 10 लोगों के सफलता की बातें सुनना चाहूंगा और फिर मुझे जो कहना है वो मैं अगले साल 2024 अक्टूबर या नवंबर में आपसे बात करूंगा।